SUKOON देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, आदाब। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम एक बहुत ही जरूरी टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं। हम एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करने जा रहे हैं जिससे अभी हमारी सोसाइटी दो चार है। आज हम बात करेंगे कि कोविड के इन्फेक्शन के बाद होने वाली परेशानियों को, होने वाली तकलीफों को और उनसे जो हालात पैदा होते हैं उनसे कैसे निपटा जाए। और इस सब के लिए बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर फिरोज अहमद वानी, जो कि कम्युनिटी मेडिसिन में स्पेशलिस्ट हैं और आज हम इनसे जानेंगे कि पोस्ट कोविड मेजर्स कैसे लिए जाएं और इन सारी चीजों से कैसे निपटा जाए। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे प्रोग्राम में।
आदाब, आपका भी शुक्रिया कि आपने मुझे दावत दी उस खास प्रोग्राम में जो कोविड के लिए एक अहम प्रोग्राम है, कोविड की इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाने के लिए।
जी जी। तो डॉक्टर साहब, आज जैसा कि हम बात करने जा रहे हैं पोस्ट कोविड मेजर्स के बारे में, तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहूंगा कि जो सिम्टम्स हैं, जो मतलब पोस्ट कोविड ये सिम्टम्स हैं, तो ये कितनी देर तक रहते हैं और क्या क्या परेशानियां हैं इसमें?
देखिए, कोविड के डिफरेंट कैटेगरीज हैं। ये माइल्ड भी हो सकता है या एसिम्टोमेटिक भी हो सकता है बहुत सारों में, या मॉडरेट टू सीवियर भी हो सकता है। डिपेंड्स ऑन के किस पेशेंट को कितनी सीवियर ये डिजीज हो गई है, तो इसी हिसाब से उसके सिम्टम्स भी परसिस्ट कर सकते हैं। ऑल्दो जो माइल्ड सिम्टम्स हैं वो एक दो हफ्ते में ठीक हो जाते हैं, लेकिन कुछ सिम्टम्स चार से छः हफ्ते तक भी रह सकते हैं। और कुछ सिम्टम्स देखा गया है लाइक ब्रेथलेसनेस, सांस फूलती है या फैटीग, थकावट रहती है, वो महीनों तक भी रह सकती है, दो तीन महीने तक भी रह सकती है।
जी जी, मतलब ये चीज़ है कि जैसे आपने कहा कि कुछ सिम्टम्स जो हैं वो दो से चार हफ्ते भी ले सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, हम ये जानना चाहेंगे कि ऐसे कौन से सिम्टम्स हैं कि जो बहुत ज़्यादा देर तक परसिस्ट करते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा टाइम, मैक्सिमम पेशेंट्स में बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं।
ज़्यादा देखने में आया है कि जिसको ज़्यादा लंग इन्वॉल्वमेंट है तो ब्रेथलेसनेस, ये बहुत ज़्यादा टाइम ले सकती है। इवन जिनको ज़्यादा लंग डैमेज है तो ये पूरा रिकवर भी नहीं हो सकता है। अगर ज़्यादा लंग इन्फ्लेमेशन हुई है, लंग्स में ज़्यादा सूजन हुई है, तो ये एक थिकनिंग हो जाती है कि जो ऑक्सीजन हम लेते हैं वो अंदर ब्लड में नहीं चला जाता है, तो ये ब्रेथलेसनेस लाइफ लॉन्ग भी रह सकता है अगर ज़्यादा सीवियर उसको कोविड हो गया है। तो कुछ हैं लाइक फैटिग, थकावट रहती है, तो ये आहिस्ता आहिस्ता पाँच छः हफ्ते तक रह सकती है, लेकिन अमूमन एक महीने के बाद ये ये भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन ज़्यादा इश्यूज यही है कि अगर किसी को एक ही ब्रेथलेसनेस है, किसी को उस दौरान स्ट्रोक हुआ है, कोई दिमाग की रग फट गई है, तो उसकी वजह से उसको पैरालिसिस हुई है, या हार्ट इन्फेक्शन या हार्ट इन्फ्लेमेशन हो गई है, हार्ट की हार्ट की डिजीज़ में इन्वॉल्व हो गया या किडनी की डिजीज़ में इन्वॉल्व हो गया, तो ये बहुत टाइम भी ले सकते हैं, ये सालों भी ले सकते हैं। और कभी कभी जो अभी हमने नहीं देखा है, लेकिन यही है कि वो लाइफ लॉन्ग भी रह सकती हैं, क्योंकि अभी रिसर्च में हो जाएगा कि आहिस्ता आहिस्ता जितना हम आगे बढ़ेंगे तो ये वो लाइफ लॉन्ग भी रह सकती हैं।
आ, मतलब जिन लोगों को पहले से ऐसी दिक्कत है, हार्ट की है या लंग्स की है, तो उनके लिए ये ज़्यादा दिक्कत कर सकता है। सांस के बारे में, सांस लेने की में दिक्कत के बारे में बहुत सारे लोगों को शिकायत है इसमें कि जो भी कोविड पेशेंट्स हैं, मैक्सिमम लोगों में देखा गया कि सांस लेने में उनको तकलीफ़ होती है। डॉक्टर साहब, आज हम आपसे जानना चाहेंगे कि इस तकलीफ़ को कैसे मैनेज किया जाए या कैसे कम किया जाए।
जो सांस की एक तकलीफ जो रहती है उसके बाद बहुत सारे पेशेंट्स में, तो उसको कैसे कम किया जाए, तो उसके लिए एक प्लान है, उसके लिए रिहेबिलिटेशन प्लान है, उसके लिए हमें फिजियोथेरेपिस्ट की भी ज़रूरत है कि वो एक पेशेंट को ये बताएंगे कि उसके कौन से पोस्चर्स हैं जिनमें वो आराम से ब्रेथ ले सकता है, सांस ले सकता है। लाइक अगर उसको पीछे लेटने में तकलीफ होती है तो वो साइड में लेट के अच्छी तरह से सांस ले सकता है। इसी तरह कोई बैठ के, depends on patient to patient, किसी को बैठ के सांस लेने में वो आराम महसूस होता है, किसी को आगे थोड़ा झुक के सांस लेने में आराम महसूस हो जाता है। तो डिपेंड्स ऑन that कि उसको फिजियोथेरेपिस्ट अकॉर्डिंगली एडवाइस करेगा कि आपके आपके लिए कौन कौन से पोस्चर्स इंपॉर्टेंट हैं जिससे आपके सांस लेने की दिक्कत कम हो जाएगी। तो ये इनिशियल फेज है। तो उसके बाद दूसरा फेज है कि उसको कुछ एक्सरसाइजेज भी देंगे from controlled breathing. Control breathing में हम उसको ये नहीं बोलेंगे कि आपको एक्सरसाइज करनी है। कंट्रोल ब्रीथिंग में हम जस्ट उसको बैठ के जिस पोस्चर में उसको अपने आप वो वो उसको वो दिक्कत नहीं लग रही है सांस लेने में, अग, उसी पोस्चर में वो डीप ब्रेथ लेगा, वो मुंह बंद कर लेगा, वो नाक से सांस लेगा, डीप ब्रेथ, और यहाँ जो वो ब्रेथ हम कहेंगे कि यहाँ बेली भी उसकी उससे फूलनी चाहिए। लेकिन ये एक्सरसाइज भी वो तब तक करेगा जब तक उसको लगेगा कि मुझे उससे ज्यादा ब्रेथलेसनेस नहीं हो रही है। जब उसको ये लगेगा कि नहीं मुझे उससे कोई दिक्कत आ रही है तो वो वो भी स्टॉप कर लेगा, क्योंकि ये इनिशियल फेज है, इनिशियल फेज में तो आहिस्ता आहिस्ता जब वो उस फेज से निकल निकल आएगा, वो उससे उसको इम्प्रूवमेंट हो जाएंगे, उसके लंग्स प्रॉपरली फंक्शन करना पड़ेंगे, उसका जो डायफ्रामेटिक मसल्स जो होती हैं वो वीक हुई होती हैं वो भी वापस रिकवर हो जाती हैं। तो उसके बाद वो पेसिंग ब्रीथिंग ले सकता है। पेसिंग ब्रीथिंग में उसको बोलेंगे कि थोड़ा वॉक भी कर लो, वॉक के दौरान उसकी ब्रीथिंग हो जाएगी, या स्टेयर्स अप डाउन कर लो थोड़ा सा। इन इंस्टॉलमेंट्स वो ये एक्सरसाइज वो इंक्रीज करता जाएगा, जितना जो जितना वो टॉलरेट करता जाएगा, जितना जितना वो टॉलरेट करता जाएगा तो उसके लंग्स की वो इंप्रूवमेंट हो जाएगी, वो ब्रेथलेसनेस की प्रॉब्लम आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाएगी। तो कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि उससे भी उसको ज़्यादा महसूस नहीं लग रहा है तो एक चेस्ट फिजिशियन से सलाह मशवरा करके उसे मे बी कभी कभार वो उसको इनहेलर्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, या क्योंकि विंटर्स भी आने वाले हैं, ऑलरेडी यहाँ सीओपीडी भी है, तो वो एक मिक्सचर बन जाता है कोविड प्लस सीओपीडी का, तो उसमें उसको जो दवाइयां दी जाएंगी जिससे उसके ब्रीथिंग इश्यूज सॉल्व हो जाएंगी, वो भी उसके काम आ सकती हैं।
जी, मतलब ये चीज़ है कि सबसे पहले पोस्चर्स जो हैं जिसमें उसको आसानी हो तो वो फिजियोथेरेपिस्ट की मदद से पेसिंग और फिर आगे धीरे धीरे इस चीज़ में रिकवरी होती जाएगी।
कंफर्ट।
डॉक्टर साहब, बहुत सारे पेशेंट्स में हमने देखा है कि उन्हें बहुत थकावट रहती है इस दौरान में, कोविड होने के बाद, और इवन जब कोविड से नेगेटिव हो जाते हैं रिकवरी फेज से के बाद भी काफ़ी थकावट की शिकायत लोग करते हैं। तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि इस चीज़ से निपटने का कोई प्लान है?
जी देखें, अगर हम देखेंगे तो 10 से 20 परसेंट जो पॉपुलेशन, जो पेशेंट्स हैं, तो उनमें ये सिम्टम है, फैटीग का सिम्टम। तो ये फैटीग डे फिफ्थ से ही भी स्टार्ट हो सकता है, सिक्स्थ डे, और ज़्यादातर इसी सेकंड वीक में, जो सेकंड वीक बहुत इंपॉर्टेंट होता है जिसमें पेशेंट को कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, उसमें ब्रेथलेसनेस भी हो सकती है, कोई कार्डियक इशू भी, हार्ट का इशू भी हो सकता है, बहुत सारी इश्यूज सेकंड वीक में हो सकते हैं, तो उसी में ये फैटिग भी आ जाता है। तो ये जो ये थकावट जो महसूस होती है, क्योंकि मसल्स भी इन्वॉल्व हो जाते हैं, जो हमारा आ, जो इन्फ्लेमेशन हर एक ऑर्गन को इन्वॉल्व करती है, तो इसी इन्फ्लेमेशन की वजह से वो थकावट महसूस करता है, उसकी एनर्जी लॉस हो जाती है, उसके कैलोरीज और वो ज़्यादा ये भी हो जाता है कि वो नौशिया वोमिटिंग भी हो सकता है, तो वो ज़्यादा नहीं ले पाता है, तो उसकी वजह से उसमें एक थकावट आ जाती है। तो ये रिकवर होने के बाद भी दो तीन हफ्ते ले, ले सकती है। तो इससे भी निपटने का तरीका यही है कि वो आहिस्ता वो ज़्यादा एक्सरसाइज न, न करे, क्योंकि ऑलरेडी उसकी कैलोरीज कम हैं, उसका इनटेक कम हुआ है, प्रोटीन इनटेक बाकी सब कुछ इनटेक कम हुआ है, तो वो ज़्यादा एग्रेसिव एक्सरसाइज नहीं करनी है, उसको आहिस्ता आहिस्ता से थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज करनी है, उसको इंस्टॉलमेंट्स में काम करना है। फॉर एग्जांपल अगर वो कोई काम एक आवर के लिए कर सकता था, अब वो एक आवर के लिए नहीं करे, वो उसको 15 मिनट्स या 20 मिनट्स में डिवाइड कर ले, इन बिटवीन 10-15 मिनट का गैप भी ले ले, तो उससे उसका वो फैटीग जो है वह कम होता जाएगा। तो ये एक तरकीब है कि जिसकी वजह से उसका फैटीग आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगा। या कोई अगर किसी को फॉर एग्जांपल कोई काम उठ के कर सकता था, अब वो बैठ के वो काम करे, तो उससे भी वो फैटीग आहिस्ता कम होता जाएगा।
जी जी। और खाने पीने में इस दौरान में क्या क्या सावधानियां बरतनी है, या यूं कहें कि क्या क्या चीज़ें हैं जो खानी चाहिए या कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए इस दौरान में?
डाइट के लिए भी वही चीज़ इंपॉर्टेंट है जो हम बार बार as a community community medicine specialist और या प्रिवेंट जो प्रिवेंटिव मेडिसिन का एस्पेक्ट है, तो उसमें भी वही चीज़ें हैं। लेकिन उसमें यही ध्यान रखना ज़रूरी है कि ड्यूरिंग डिजीज़ उसको बहुत सारी ये जो कैलोरीज हैं वो भी लॉस हुई हैं, उसके साथ साथ जो प्रोटीन है वो भी उसने कम इंटेक किया है, और जो फ्रूट्स वेजिटेबल्स वो भी कम, कम लिए हैं। इसलिए ये ज़रूरी है कि जब वो रिकवरी फेज में चला जाएगा, वो डिस्चार्ज हो जाएगा, तो उसको कैलोरीज में भी थोड़ी इंक्रीज करनी है, उसको जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं फ्रेश वो लेने हैं उसके। लेकिन वो हम ये बार बार कहते हैं कि वो अनप्रोसेस्ड, जितना कम प्रोसेसिंग हो जाए उतना बेनिफिशियल है, क्योंकि उसमें विटामिन लॉस नहीं होता है, फ्रेश होते हैं। या इसी तरह जो प्रोटीन है, <clears throat> नॉर्मली हम वन ग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से देते हैं, लेकिन जब ये पोस्ट कोविड फेज में आ जाता है उसको हम 1.5 पर केजी के हिसाब से भी दे सकते हैं, क्योंकि उसका प्रोटीन लॉस भी, मसल्स बहुत सारी इन्वॉल्व हो जाती हैं, वो फैटिग भी उससे कम होता जाएगा जब ये प्रोटीन ज़्यादा ले, ले जाएगा। उसमें वो चाहे दाल लेगा, मीट लेगा, जो भी उसके लिए फीजिबल है वो ले वो लेगा, और फ्रेश वेजिटेबल्स और साइट्रस फ्रूट्स वगैरह जो भी हैं वो उसके लिए मददगार हो सकती हैं
इस दौरान में। अब डॉक्टर साहब, एक इम्पॉर्टेंट इशू है कि कोविड के दौरान में या इसके बाद रिकवरी फेज़ में एंजाइटी काफ़ी देखी गई है लोगों में, लोगों जहनी तौर से बहुत तकलीफ़ें या परेशानियां हैं, इससे निपटने के लिए आप कोई सलाह दे पाएंगे?
जी देखिए, ये जब से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ, कोविड लॉकडाउन, तब से किसी न किसी तरीके से हमारा ये स्ट्रेस बढ़ता गया। चाहे मेंटल इश्यूज हैं या साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं। मेंटल इश्यूज में लाइक हम वो मेमोरी लॉस भी हो जाता है या कभी कभार एंग्जाइटी भी हो जाती है या इसी तरह डिप्रेशन में भी चला जाता है। तो उसके लिए सलाह मशवरा है कि अपने आप को बिजी किया जाए, अपने आप को एंगेज किया जाए, पूरा आइसोलेट ना किया जाए। ये नहीं लगे कि मुझे इन्फेक्शन हुआ अब मैं किसी काम के लायक नहीं रहा। ये भी सोचना है कि मैंने पहले बहुत सारे स्ट्रेस देखे हैं, जब मैं उनसे निपटा तो आज भी मैं उनसे निपट सकता हूँ। तो उसके साथ साथ वो एक्सरसाइज भी करे, हेल्दी डाइट भी ले, तो ये उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि उससे वो उसका जो जो मेंटल इश्यूज हैं वो कम होते जाएंगे। लेकिन साथ साथ ये भी उन चीज़ों से, कुछ चीज़ों से बचना भी है कि जब हम मेंटल इश्यूज की तरफ जाते हैं तो बहुत सारे पेशेंट जो हैं वो तंबाकू का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं या अल्कोहल का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो उनका खास ख्याल रखना है कि जब मैं कोविड के फेज से निकल चुका हूँ, अब मैं किसी और बुरी आदत में उसकी वजह से नहीं लगना लगना जाऊँ, तो उसके उन चीज़ों से परहेज करना बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी जी जी, बहुत अच्छी सलाह आपने दी। डॉक्टर साहब, एक इम्पॉर्टेंट इशू और जो हमारे ध्यान में है वो ये है कि बहुत सारे लोगों में हमने देखा कि उनको खाना निगलने में दिक्कत होती है, कोविड के दौरान में भी और उसके रिकवरी फेज में भी। तो इसकी क्या वजहें हैं और कैसे इससे निपटा जाए?
पोस्ट रिकवरी में फिजियोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, फिजिकल प्रॉब्लम्स या कॉग्निटिव प्रॉब्लम्स या साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। फिजिकल प्रॉब्लम्स में यही कि कोई चल नहीं पाता है ड्यू टू फैटीग वगैरह या ड्यू टू स्ट्रोक उसकी वजह से नहीं चल पाता है, तो मसल इन्वॉल्वमेंट होती है। इस तरह किसी कॉग्निटिव, जैसे मैंने बोला कि मेंटल इश्यूज हो जाते हैं या साइकेट्रिक इश्यूज, डिप्रेशन वगैरह में चला जाता है। तो उस फिजिकल में ये भी आता है कि उसकी स्वेलिंग स्वेलोइंग में डिफिकल्टी हो सकती है, वो सही तरह से निगल नहीं पाता है, वो हो सकता है खासकर उन पेशेंट्स में जो आईसीयू में रहे हैं, जिनकी इंट्यूबेशन हुई है। तो ये इस वजह से होता है कि उसको अंदर से वर्म आ जाता है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है, तो उस या इंट्यूबेट करने से उसके जो वोकल कॉर्ड्स हैं वो भी थोड़े बहुत डैमेज हो सकते हैं जो आप कुछ टाइम के बाद वापस रिकवर हो जाते हैं, लेकिन उसी की वजह से उसको ये निगलने में दिक्कत आ जाती है, उसी इन्फ्लेमेशन की वजह से, या थोड़ा बहुत डैमेज हुआ है या इरिटेशन हुई है, या सेकेंडरी इन्फेक्शन भी होता है, कभी फंगल इन्फेक्शन भी हो जाता है जब लॉन्ग टाइम के लिए इंट्यूबेट इंट्यूबेट रहता है तो फंगल इन्फेक्शन जो उसकी वजह से उसको दिक्कत आ सकती है। उस दिक्कत उसके लिए यही है कि टेक लिटिल बट फ्रिक्वेंटली, उसको वो छोटी छोटी पीसेस में लेना है। अगर पानी पीना है तो छोटी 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 सिप्स लेने हैं। तो अगर वो ज़्यादा मुंह भर के लेगा तो उसकी वजह से उसको वो ज़्यादा दिक्कतें आ जाएंगी। तो उसके यही मशवरा है कि कुछ टाइम के लिए वो रह सकता है, लेकिन अगर खाने के दौरान ज़्यादा उसको दिक्कत लग रही है कि मुझे ज़्यादा सांस फूलती है, मुझे ज़्यादा पैल्पिटेशन होती है, मुझे हार्ट बीटिंग ज़्यादा हो जाती है, तो उसके लिए इम्पॉर्टेंट है कि उसको डॉक्टर का सलाह मशवरा उस टाइम लेना चाहिए। लेकिन ये कुछ टाइम के लिए रहेगा तो यही है कि जिस अंदाज से किसी को सॉलिड फ़ूड से ज़्यादा लगेगा या सॉलिड डाइट से ज़्यादा लगेगा, उसको सेमी सॉलिड लेना है। किसी को लगता है कि नहीं, मुझे पानी से ज़्यादा ये स्वेलिंग में दिक्कत होती है क्योंकि ये पानी जल्दी ट्रैकिया की तरफ जाता है, लंग्स की तरफ चला जाता है, तो इसे जल्दी ब्रेथलेसनेस या कफ हो जाता है या चोकिंग हो जाती है। तो उसको चाहिए कि ये भी उसमें भी कुछ सॉलिड्स मिक्स करे ताकि ये पूरा लिक्विड ना रहे, थोड़ा सेमी सॉलिड बन जाए, तो उस तरीके से वो फ्लूइड्स भी ले सकता है।
जी डॉक्टर साहब, आप आज हमारे स्टूडियो में आए और आपने हमें इतनी अच्छी जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया मेरी तरफ से भी।
और SUKOON के इस एपिसोड में आज इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।